io这ups zo beach camera smartphone आधे 25,000 तो ब traz love dh kita आज हम मैं क्यामाइट पार्टिफन ते आज में इस ब्रकट कर अश्चर एंधान आज इस की बात करें के तो बात करने सीयघैन नम बो फार्वाब की सब्चारा बात करते हैं नौटटमाइज स्मार्ट फुन की मतलग बात सैंसंंंग के स्मार्ट फिन्ट के तो भाइं अगर झाल धुऌनि क्योंकि यह कलर्स वाइस देखा जाए तो Samsung Galaxy M51 का डिजाइन कलर लुक अवगारा जाता सही है एस कंपैर्जन किया जाए Samsung Galaxy F62 से ठीक है इन में प्रोचेसर दोनों में आपको तगड़ा देखने को मिल जाता है बैंटरी लाफ आपको 7000 एमेज की दोनों में मिल जाएगी मतलब आपके दू दिन तो नॉर्म निकल जाएंगे सॉरी जितनी भी आपने हाड कोर गेमिंग करने हैं मुल्टी टास्किंग करने कुछ भी करना जाते हैं आप नॉर्मली ईजली कर सकते हो कैमरा क्वाल्टी दोनों की अपर देखने को मिल जाते हैं एंड यह 25000 से नीचे दोनों स्मार्टफून देखने को मिल जाते हैं तो आप देख लेना अगर आपको Samsung Galaxy F62 से लगता है भी आप उसके और जा सकते हो अगर आपको Samsung Galaxy M51 से लगता है आप इस स्मार्टफून के और भी जा सकते हो लेकिन अगर मेरा बजट 25000 से नीचे होता एंड मुझे नौन चाने स्मार्टफून चाहिए होता है तो बही मैं जाता है Samsung Galaxy M51 के और भीकर उसका कलर उसका डिजाइन है और उसका लुक अवगराई का प्रीमियम अटेचर देता है आप यह चीज़ दियान में रखना की डिजाइन लुक को जो है वह Samsung Galaxy M51 का ज्यादा अपर आपको देखने को मिल जाता है तो भी अगर आप लेना चाहिए अप ले सकते हो अगर आपको स्मार्टफून चाहिए स्प्राइज में मैंने दो स्मार्टफून रखे हैं जो भी आ लेना जाते हो आप ले सकते हो मैं बात करूं MI 10i की एंड मैं बात करूं Redmi Note 10 Pro Max की अगर मैं इन दोनों स्मार्टफून की बात करूं दोनों में आपको 120 रिफ्रेशर के साथ डिस्प्ले देखने को मिल जाते है लेकिन जो Redmi Note 10 Pro Max है वो आपको 5G नहीं देखने को मिलता है इस हार्ड़कॉर गीमिंग करनी है आप इसली नौर्बी दोनों स्मार्टफून पर कर सकते हो कैमरा क्वाल्टी दोनों की बहुत ही ज्यादा आप पर है को और कैमरा सैटप दोनों में देखने को मिल जाते है लेकिन Redmi Note 10 Pro Max जो है वो डॉस्त प्रूफ है उसमें आपको IP 53 रेट जो है वो आपको 5G देखने को मिल जाता है लेकिन जो Redmi Note 10 Pro Max है वो आपको 5G तो नहीं देखने को मिलता है लोकिन उसमें आपको सूपर एमलर डिस्प्ले मिल जाती है IP 53 वाटर एंडस्ट रेटिंग देखने को मिल जाती है तो उसकी कुछ अपनी खास है और MI 10i की कुछ लो सकता है अगर आपको 5G से फरक वगरा नहीं पड़ता आपको अच्छी डिस्प्ले चाहिए IP 53 रेटिंग चाहिए तो आपके लिए लो सकता है Redmi Note 10 Pro Max आप चाह सकते हो दोनों का डिजाइन कर लोक वगरा बहुत ही ज्यादा अपर है तो आप देख लेना लिंक दोनों के दिए हुआ है जो भी आपको डिजाइन लुक वाज अच्छा लगता है आप उसके और जा सकते हो आगे बात करते हैं No.3 की No.3 की बात करो है No.3 पर रखे है मैंने Realme की और से स्मार्ट फून तो इस प्राइज में मैंने फिर से रखे हैं यहार दो स्मार्ट फून जो की Realme स S7 जो ओ आपको फाब जीदिखने को मिलता है लेकिन Realme X3 जो आपको फाप जी नहीं दीखने को मिलता है Realme X7 आपको ैमिलेट डिस्प्ले में जाते है जो कि आपको Realme X3 में IPS LCD देखने को मिले कि यो कि 120 रिफ़्रेश के साथ देखने को मिलती है पर साथ दोनों में लेकिन आपको फ्रॉंट कैमरे में फोर की ऑप्शन दोनों में नहीं देखने को मिलता है प्लस नया लॉंच होई डिजाइन लुक वगरा बहुत ब्यारी है तो भी अगर आपका पच्छेस अदार से कम है आपको रियल्मी का ही स्मार्ट फून चाहिए तो आप देख लेना अ आपके लिए स्मार्ट फून चाहिए तो आपके लिए बेस्त दीले वसक्ता है व्यल्मी एक्स्टी के अर जा जाते हो आप उसके और भी जा की बतकुरिए नबर टूपर यार मैंने रखा वीवो वीट्वंटी को तो सबसे पहले बता दो भी अगर आपको एक कैमरे के लेकिन कैमरा कॉल्टी बहुत ही ज्यादा सही है प्लस इसके कैमरा अप्लिकेशन में आपको ऐसे कही फीचर्स मिल जाते हैं जो कि आपकी फोटो को आपकी सैल्फिस को आपकी वीडियो र्कॉर्डिंग को बहुत आगे तक लेकर जा सकते हैं तो अब देख लेना अगर आपक स्थी कि अब यह उच्छा चाहिए यह डिजाण लुक करा अबी अपर चाहिए आप के लिए ये दोनों स्मार्टफ़ों भी बहुत ज़ादा सही होने वाले हैं में बात करूं आईक्यो ज elo 3 की एंड मैं बात करऊंивать कि हैं या आपको बहुत ही ज़्यादा सही लगने वाले मतलों आपको पसंद आएंगे यार अगर आपका बज़ेट 25,000 है तो सबसे पहले बात करते हैं IQ 003 के अगरे स्मार्टफून की बात कुरूं सबसे पहले आपको 5G स्मार्टफून बेल जाता है आपको यह स्मार्टफून मिल जाता है पहले इसका प्राइस 30,000 था 30,000 था 30,000 के बज़ेट वेंची में मिलता है लेकिन अपको इसका प्राइस और भी कम हो गया आपको 25,000 के बज़ेट में देखने को मिल जाता है फून जो वो 360 डिग्री पूरा उपर हो जाता है सेल्फी बगारा बहुत ही जादा अपर है अगर आप सेल्फी लेने के ज़्यादा शुक्यून हो आपके लिए तो पोफेक्ट डिल होने वाली है स्नैप्रेगन 855 प्लस आपको प्रसेसर देखने को मिल जाता है जो कि बहुत ही तगड़ा हार्ड़कूर गेमिंग करने है इसली नॉमली कर सकते हो 6GB RAM के साथ देखने को मिल जागा इसकी डिस्प्ले क्वाल्टी बहुत दर्ध ज्यादा पर आपको मिल जाती बिकास आपको OLED डिस्प्ले देखने को मिल जाती इसके स्मार्टफून है तो मतलब यार इतने प्राइच नहीं मतलब 25,000 के बजट वेंच में आपको एक वाटरप्रूफ स्मार्टफून मिल जाना डूल डिस्प्ले मिल जाना अच्छी सैल्फी अच्छा प्रसासर तगड़ा प्रसासर मिल जाना वह चीज सच में मैटर करती है त अगर आपको वाटरप्रूफ स्मार्टफून चाहिए लजी जी एडएक्स आपके विले पोफेट डील हो सकता है बाइंक लिंक में डिस्क्रिप्शन बोक्स में दिया हूँ अगर आपने चाफूल कर सकता हो गर आपने परचेज करना है आप परचेज भी कर सकते हो 25,000 के बजट बेंज में तो यार अभी मैंने आपको इतने स्मार्टफून बता दिये समसंग के स्मार्टफून पी बता दिया मैं के भी बता दिया विजल मी के भी बता दिया विवो भी बता दिया उसके बाद भी मैंने आपको आईक्यू 3 भी बता दिया LG का स्मार्टफून भी जो भी आप लेना जाते हो, आप ले सकते हो, नॉर्मली एजली ले सकते हो, सभी के पाइंक लिंक में इन दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, अगर आपने डीपली को भी चापूट करना या स्पैसिफिकेशन पढ़ना जाते हो, आप पड़ सकते हो, अभी यार मेरी आप धारफिघ को ड आता है, तै कि य।